Hello friends, Indian food with Priya में मैं प्रिया आप सभी का स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं नारियल का पराठा। तो चलिए देखते हैं पराठा बनाने के लिए हमें क्या चाहिए। पराठा बनाने के लिए मैंने लिया है नारियल, ये है कच्चा नारियल, गुड़, इलायची पाउडर, तेल और गेहूं का आटा। फ्रेंड्स, अब हम इस नारियल के टुकड़े को कद्दूकस कर लेंगे। तो मैंने नारियल के टुकड़े का पहले से ही कद्दूकस करके रखा है। ये देखिए, इस तरीके से कद्दूकस हम कर लेंगे। अब इसे हम साइड में रख के आटे को सबसे पहले गूंथ लेंगे। अब हम आटा गूंथेंगे तो इसके अंदर दो चम्मच तेल डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जैसे हम आटा गूंथते हैं उस तरीके से पानी डाल के हम आटे को अच्छे से गूंथ लेंगे। तो फ्रेंड, मैंने ये आटा गूंथ लिया है। अब इसको हम बगल में रख देंगे और हम चलते हैं अगले प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड, मैंने गैस पर कढ़ाई रख दिया है। उसके अंदर मैंने जो नारियल का बुरादा किया था उसको हम भून लेंगे। धीमी आंच पे इसको हम भूनेंगे, हल्का ब्राउन होने तक हम इसे भून लेंगे। एक बात ध्यान रखना है कि इसे हमें हल्की आंच में ही भूनना है। इसके अंदर हम इलायची पाउडर मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा हम इसे और भून लेंगे। ये हम हमने अच्छे से इसे भून लिया है। गैस बंद कर देंगे और इसको हम थोड़ी देर ठंडा होने देंगे। फिर इसके अंदर हम गुड़ मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, ये हमारा नारियल ठंडा हो चुका है। इसके अंदर अब हम नारियल के अंदर गुड़ मिला देंगे। स्वाद के अनुसार हम इसके अंदर गुड़ मिलाएंगे। जितना मीठा आप खाना चाहते हैं उसके अनुसार आप इसके अंदर मिक्स करिए गुड़ को। अब इसको हाथ से मिक्स कर लीजिए। आप चाहें तो इसकी जगह गुड़ के पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब ये अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारा मिश्रण रेडी हो चुका है। इसके अंदर मैंने इलायची पाउडर, नारियल का बुरादा और गुड़ को मिक्स कर लिया है अच्छे से। अब पराठा बनाने की शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने एक आटे का लोई बना लिया है। इसको अब हम पहले थोड़ा बेलेंगे, फिर इसके अंदर हम नारियल की स्टफिंग को भरेंगे। थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे, इसको ऐसे गहरा कर लेंगे।
अब नारियल की स्टफिंग को इसके अंदर भर देंगे, एक चम्मच भरेंगे। अब धीरे धीरे साइड से इस तरीके से इसको मोड़ देंगे। इसको ऐसे गोल कर लेंगे और सूखा आटा लगाकर हम इसे बेल लेंगे। अब इसे हल्के हाथों से ऐसे हम बेल लेंगे, जैसे हम रोटी बेलते हैं उस तरीके से। फ्रेंड्स, ये देखिए पराठे को मैंने बेल लिया है। इस तरीके से पराठे बेलने हैं। ये जो आपको स्टफिंग दिख रही है, इतना तो पराठे में दिखता है, देखने में ये अच्छा ही लगता है। तो अब हम इसी तरीके से बाकी पराठा भी बेल लेंगे। फ्रेंड्स, ये पराठे मैंने बेल लिए हैं। अब हम इसको सेक लेंगे। तो पराठा सेकने के लिए तवा को मैंने गरम कर लिया है, उस पर थोड़ा तेल डाल लेंगे, इसको फैला देंगे। अब पराठे को इस पर डाल देंगे। एक तरफ से अच्छे से पहले सेक लेंगे हम। गैस की आंच को धीमी रख के हम सेकेंगे पराठे को। अब पराठा एक तरफ से सेक लिया है तो इसको दूसरी तरफ हम पलटेंगे। अब इसे अच्छी तरीके से सेकेंगे। इसके ऊपर हम तेल लगा देंगे, साइड से भी तेल डाल देंगे इस तरीके से। और फिर दूसरी तरफ हम पलट के चेक कर लेंगे पराठा सेक गया है तो थोड़ा थोड़ा सेक गया है, लेकिन हम इसे और सेकेंगे। अब पराठे को मैंने पलट लिया है, यहाँ भी हम तेल लगा लेंगे। अब दोनों तरफ से पराठे को पलट पलट के अच्छी तरीके से सेक लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारे पराठे सेक गए हैं। अब इसी तरीके से बाकी पराठे सेक लेंगे। इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये हमारा नारियल का टेस्टी पराठा बन गया है। ये देखिए, ये खाने में बहुत ही टेस्टी आता है और ये एक स्वीट डिश की तरह है। जैसे आप पूरन पोली बनाते हैं उसी तरीके से इसको हम नारियल पोली भी बोल सकते हैं। तो इसे आप किसी भी त्योहार में बनाकर खा सकते हैं या चटनी अचार के साथ खाइए, खाने में बहुत ही अच्छा आता है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताइए कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you for watching.